तो आज मैं जिस रेमेडी का यूज़ करने वाली हूँ अपने फेस को ग्लोइंग और स्पोर्टलेस बनाने के लिए वो है ये इसे कहते हैं चीराउन जीराइवान मैं है विचित्रा है अजिस भी दूर करेगा तो जिनकी स्किल में बहुत जादा अखनी है पिमपल है तो वह इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं साथ ही साथ अपने स्किन को फेर ग्लोइंग ब्राइटर टैन को रिमूफ कर सकते हैं ये बहुत ही अच्छा एक बोडी पॉलिशिंग फेस अजिए प्रहि नहीं साथ जाए ओगाल्योय मेरा स्किन प sû्कोंड थे लग मेरे मेरे बहुत चेहरे पॉलिश जाए पिंपल्स आदेस्पोर्ट मेरे स्किन ये ने पॉलिशिए ना तो तब तो शायद काश मुझे पता होता इस remedy के बारे में और इन सब चीजों के बारे में तो उस टाइन पर भी में कर लेती बट धीरे धीरे ठीक हो गया मेरा जो स्किन है बहुत अच्छा हो गया फार बेटर हो गया है सारी होॉम रणीर और एक अच्छा टैट लेने से फास्ट पूड को अवयड कर देना है विलकुल विलकुल एकदम अवयड है और सरा पानी पिना है तो इन सारी चीजों को कर करके मैंने का Quin-क अपने बालों को बहुत कर लिया है बहुत बहुत हर तक तो मुझे लगता है कि जो लोग भी इस चीज से परेशान होंगे ना जैसे पिंपल्स के दाग, ये स्किन अच्छा रहता है तो खुद में एक बहुत confident feel होता है अच्छा लगता है इसलिए मैं आप लोग के साथ ये remedy शेयर कर रही हूं जिनहीं भी पिंपल्स, या लाग चेहरे पे लाग, डार्क स्पोर्ट्स हैं अपने स्किन को के को इवन ।ोन करना चाहते हैं, फैर करना चाहते हैं दो इस रेमेडी को ज़रूर चुद करें बहुत फिक्टिव रमेडी है मैं बस आजसे नहीं बोल रही है आप एक बट्राई करिये बहु कोई शेर कर रहा है तो बहुत ही अच्छा यह रमीडी है इसे जरूर च्राइ करिएगा तो चिरॉंजी आपको आसानी से ड्राइफ्रूट के स्टोर में मार्केट में आसानी से मिल जाएगा और चिरॉंजी का मैंने यहां पे पाउडर बना लिया है चिरॉंजी स्किन के साथ ही मैं आड करूंगी यहां पे चंदन का पाउडर दाग धबो को दूर करने में चहरे को ग्लोइंग फ्रेश बनाने में यह फेस पैक बहुत ही मदद करेगा यह बहुत ही अच्छा फेस पैक है जितनी भी तारीफ यह कर लो न उतनी कम है और यहां पे मैंने आड किया ह है हनी ऑल स्किन टाइप के लिए है यह अड़ हनी के साथ ही साथ मैंने आप एड किया अलोवेरा जल सब को अच्छे से मिक्स करें अपने फेस पे अपलाई करें चिरॉन जी के बहुत सारे स्किन बेनेफित होते हैं स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है तैन को बादी पॉलिशिंग कर सकते हैं चिरॉन जी इतना अच्छा होता है इसके बहुत सारे अमेजिंग बेनिफिट्स हैं तो इसे अपने फेस पे अच्छे से अपलाई करें उसके बाद 15-20 मिनट के लिए या 15 मिनट के लिए इसे अपलाई करके रखें उसके बाद वाश कर ले इसे अपलाई कर लिया है इसे मैं अपलाई करके रखूंगी 10-15 मिनट तक और उसके बाद मैं अपने फेस को वाश कर लूँगी और जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको आपको आपके चाहरे पर बहुत जादा आंकों की नीचे डार्क सर्कल्स है बहुत जादा डार्क सर मैं यह इम लिपस पे लगाया है एक अच्छा एक अच्छा लिपस का स्क्रब भी हो जाएगा यह वहुह बुफ इच्छा बुख़ च्छा पहल इसपे इतनी इतनी इतना अच्छा यह इसके बहुत आमेजिंक प्रपें एक ए besなんだ कर देखिए बहुत ही अच्छा बाइगा and thank you so much for watching my video I hope that you have enjoyed this video and for this video, I was not prepared for this video I have made a video just now so for this video, I was not prepared for this video you should try it and comment and tell me about this remedy